Hello dear students, welcome back to Dwivedi classes Prayagraj. बच्चों, miscellaneous exercise हमने शुरू किया है और उसके अब तक 11 क्वेश्चन पिछले वीडियो में हमने सॉल्व किए हैं। आज हम शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर 12 से। अब अगर वीडियो पे आ गए हो तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, अगर कुछ सीखने के लिए आए हैं तो ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो बच्चों, हम शुरू करेंगे आज क्वेश्चन नंबर 12 से। I hope आप लोग इससे पहले के जो वीडियोज़ होंगे उन्हें अच्छे से देख लिए होंगे। तो चलिए आज समझते हैं, लास्ट है आज miscellaneous exercise का क्वेश्चन नंबर 12 से 17 तक आज हम सॉल्व करने वाले हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं क्या है। Prove nine pi by eight minus nine by four sine inverse one by three is equal to nine by four sine inverse two root two by three. ठीक है, अब यहाँ पे हमें प्रूव करना है, ज़रा आप ध्यान से देखिएगा। हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमेशा की तरह सबसे पहले यहाँ पे हम एल एच एस लेंगे। ठीक है, अब जो एल एच एस है क्या है, nine, nine pi upon eight minus nine by four sine inverse one by three. ठीक है, इसके इक्वल में हमें प्रूव करना है nine by four sine inverse two root two by three. देख रहे हो, मतलब sine inverse L H S में भी और आर एच एस में भी है। थोड़ा अलग नहीं लग रहा क्वेश्चन, लेकिन बहुत आसान है, थोड़ा सा आपको ध्यान देना है यहाँ पे। अब आप ज़रा गौर करो, यहाँ पे नाइन पाई बाई फोर हम कॉमन ले सकते हैं कि नहीं, इन दोनों में बिल्कुल कॉमन ले सकते हैं। अब क्या बचेगा, ज़रा ध्यान देना, यहाँ पे बचेगा, सॉरी यहाँ पे पाई कॉमन नहीं है, अच्छा केवल नाइन है, पाई कॉमन नहीं है, नाइन बाई फोर है। तो यहाँ पे बचेगा pi by two minus sine inverse one by three, ये बचा। ठीक है भाई, जब यहाँ से नाइन बाई फोर लिया हमने तो एट था, तो यहाँ पे टू बचा और यहाँ पे पाई, और ये तो पूरा ही बाहर निकल गया, बचा sine inverse one by three. अब बिल्कुल सिंपल सी बात है, we know that, क्या जानते हैं कि sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two होता है, या फिर pi by two minus cos inverse x हो तो साइन इनवर्स एक्स, या pi by two minus sine inverse x हो तो क्या करेंगे, उसे कॉस इनवर्स एक्स हम लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये बच्चों क्या हो जाएगा, nine by four cos inverse one by three. पर आप ज़रा ध्यान दो, जो हमारी प्रूविंग है वहाँ पे तो कॉस आया ही नहीं, वहाँ पे तो साइन आया है। इसका मतलब इस कॉस इनवर्स को हमें साइन में चेंज करना होगा। अब आपको याद होगा, हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि कॉस इनवर्स एक्स को अगर साइन इनवर्स में बदलना है तो ये फार्मूला होता है sine inverse under root one minus x square, वही हम यहाँ भी अप्लाई करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, nine by four Cos inverse under root one minus one by three का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, वन बाई नाइन आएगा ना, ठीक है। तो अब क्या बचा, अब हमारे पास nine by four cos inverse under root eight by nine. ये एट बाई नाइन कैसे हुआ, नाइन का आपने एलसीएम लिया, nine one are nine minus one that is eight. अब अगर एट को आप फैक्टराइज करोगे तो two into two into two आएगा, एक टू रूट से बाहर आ जाएगा। एक सेकेंड, यहाँ पे अब ये कॉस था ना, तो ये अब साइन में हो गया, ठीक है। ये जो साइन इनवर्स कॉस इनवर्स लिखा है, नहीं, अब तो ये कन्वर्ट हो चुका है किसमें, साइन इनवर्स में। सो यहाँ पे हम ऐसे लिख देंगे साइन इनवर्स, वही काम ये नीचे भी, ठीक है। ये क्या है, साइन इनवर्स है, ना कि कॉस इनवर्स है, ठीक है। चलिए फिर आगे देखते हैं। अब ये हो जाएगा साइन इनवर्स स्टूडेंट्स, जो एट है हमारा क्या हो जाएगा, two into two into two, and जो नाइन है क्या हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री, एक पेयर इसका बन रहा है, एक पेयर इसका बन रहा है, ठीक है। तो अब ये हमारा हो जाएगा nine by four sine inverse, एक टू बाहर आ गया और इसका ये थ्री बाहर आ गया। यही हमारा आर एच एस है और यही प्रूव करना था, है ना, बिल्कुल आसान क्वेश्चन। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, solve, solve two tan inverse cos x is equal to tan inverse two cosec x. Student solve में और प्रूव में अंतर होता है, है ना। सॉल्व करने की बात है तो मतलब हमें x की वैल्यू, x variable के रूप में है तो x की वैल्यू फाइंड करनी है, जबकि प्रूव में हमें क्या करना होता है, एल एच एस और आर एच एस दोनों को फाइंड करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे स्टूडेंट्स, सबसे पहले यहाँ भी, यहाँ में L H S R H S लेने की ज़रूरत नहीं है, पूरा क्वेश्चन ही लिख लेते हैं। क्या है, टू टेन इनवर्स ब्रैकेट में क्या है, कॉस एक्स, ठीक है, और इधर क्या है, tan inverse two cosec x है, ठीक है। अब आप ज़रा इसको ध्यान से देखो, ये two tan inverse x type का है ना, जो ये वाला पार्ट है ये क्या है, two tan inverse x type का है। वो बात और है कि एक्स के प्लेस पे बच्चों यहाँ पे कॉस एक्स रखा हुआ है, तो ठीक है। टू टेन इनवर्स एक्स का फार्मूला हमारे पास क्या है, ये होता है टेन इनवर्स टू एक्स, यानी टू इंटू कॉस एक्स हो जाएगा ये, upon one minus x square यानी one minus cos square x हो जाएगा ये, ठीक है ना। भाई x के प्लेस पे यहाँ कॉस है तो जहाँ जहाँ x लिखना था वहाँ वहाँ हमने क्या लिखा है, कॉस एक्स लिख दिया है। एक्स स्क्वायर है तो ये कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा, और उधर वही क्या है, टेन इनवर्स कॉसेक एक्स, ठीक है। अब आप ज़रा देखिए, तो यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, देखिए ज़रा ध्यान से, इधर भी टेन इनवर्स है और इधर भी टेन इनवर्स है, ये कैंसिल हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अब क्या बचा है हमारे पास, अब बचा है हमारे पास ये बचा है two cos x upon one minus cos square x को आपको मालूम है ट्रिग्नोमेट्री में आप पढ़ चुके हो, साइन स्क्वायर एक्स लिख सकते हो। और ये जो कॉसेक एक्स है ये क्या होता है, वन बाई साइन एक्स होता है, है कि नहीं? ठीक है, सो एक साइन एक साइन यहाँ पे हो गया कैंसिल। ये जो स्क्वायर था अब केवल एक ही स्क्वायर एक ही पावर बची, यानी कि two cos x upon sine x is equal to one हो जाएगा। ठीक है, सो अब क्या करना है, अब हमको टू कॉस बाई साइन कितना होता है, कॉट एक्स होता है, इज इक्वल टू वन हो गया। और अब क्या हो जाएगा, cot x is equal to one by two हो जाएगा। ठीक है, या इसी को हम क्या लिख सकते हैं, tan x is equal to two लिख दें। भाई आपको मालूम है ना कॉट का रेसिप्रोकल टेन और टेन का कॉट होता है। एक्स चाहिए हमें तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स टू। भाई देखो टू तो टेन में कोई वैल्यू होती नहीं है, तो हम किसकी वैल्यू लिख दें, thirty, forty five, sixty, ninety. So हम क्या करते हैं ऐसे केस में उधर ले जाके इसको इनवर्स में ले लेते हैं। ठीक, तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हो। कहने का मतलब अगर कोई वैल्यू मिल जाती लाइक थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी तो हम वो रखते हैं, और अगर नहीं मिलती है तो फिर ऐसे इन्वर्स हम लिख देते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए एक चीज़ और है, यहाँ क्वेश्चन में टू कॉसेक इनवर्स एक्स था और आगे मैंने यहाँ टू नहीं लगाया, भूल गया। सो यहाँ पे आप टू लगा लो, ठीक है, नहीं तो क्वेश्चन चेंज हो जाएगा। सो ये भी टू हो जाएगा और फिर यहाँ भी टू हो जाएगा, और ये टू और टू तो यहाँ कैंसिल हो जाएंगे। सो फिर अब क्या बचेगा स्टूडेंट्स, थोड़ा सा बदलाव आ गया, देखो ये वन बचेगा। ओके, अब वन कॉट में किसकी वैल्यू होती है, वन जो वैल्यू होती है फोर्टी फाइव डिग्री की कॉट में भी और टेन में भी, यानी कि यहाँ पे हम लिख सकते हैं कॉट पाई बाई फोर। तो फिर हमारा आंसर इसके अकॉर्डिंग बदल गया है कि नहीं। सो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, पाई बाई फोर आ जाएगा। देखिए जैसा अभी इसके जस्ट पहले मैंने बताया, जो क्वेश्चन लिखा था उसके अकॉर्डिंग तो ठीक है, पर वैल्यू बदल गई थी ना, वहाँ पे हमने टू नहीं लिखा था इसलिए आंसर चेंज हो गया था। टू रखेंगे तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, आंसर है। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में भी क्या करना है, हमें सॉल्व करना है। ठीक है, अब सॉल्व करना है तो इसका मतलब फिर से पिछले क्वेश्चन की तरह हम पूरा क्वेश्चन यहाँ पर लिखने वाले हैं। क्या है, tan, tan inverse one minus x upon one plus x is equal to One by two tan inverse x, ऐसा ही है ना। अब ज़रा सा देखना, हमारे पास tan inverse x plus y and tan inverse x minus y का फार्मूला होता था, और उस बेस पर मैं अगर यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखूँ तो इसको हम tan inverse one minus tan inverse x लिख सकते हैं। कैसे? आप अप्लाई करके देखो, tan inverse x minus y type का ये है। अब अगर tan inverse x minus y करोगे तो tan inverse x minus y and one plus x y, यही तो होगा। समझ रहे हो जो मैं कहना चाह रहा हूँ? चलो यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ। जो फार्मूला है आपके पास tan inverse x minus tan inverse y, एक प्लस का भी होता है, तो ये क्या होता है, tan inverse x minus y upon one plus x y. अब जैसे हमने यहाँ पर tan inverse one minus tan inverse x लिख दिया है, इसका मतलब x के प्लेस पे वन और y के प्लेस पे x है। अगर यहाँ सब्सिट्यूट करोगे कहाँ पे, यहाँ पे, तो निश्चित रूप से यही आएगा tan inverse one minus x upon one plus x. इसलिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, यही लिख सकते हैं tan inverse one minus tan inverse x. ठीक है, अब ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल आसान हो गया। Tan inverse one minus tan inverse x is equal to, इधर क्या था, one by two tan inverse x. अब यहाँ पे वन है, वन टेन में जानते हो किसकी वैल्यू है, पाई बाई फोर है, सो यहाँ पे पाई बाई फोर लिख देंगे, minus tan inverse x is equal to one by two tan inverse x. ठीक है, अब हम टेन इनवर्स एक्स को एक साइड कर लें, भाई वन बाई टू ये है और माइनस वन ये है, उधर जाएगा ये तो प्लस में हो जाएगा, यानी one plus one by two that will be three by two tan inverse x. ठीक है, अब ज़रा सा और इसको सिंप्लीफाई करें, इस टू से ये फोर कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, tan inverse x is equal to, और ये थ्री नीचे आ जाएगा, पाई बाई सिक्स हो जाएगा। अब इस टेन को उधर ले जाएंगे तो इनवर्स हट जाएगा, यानी x is equal to tan pi by six. Pi by six होने का मतलब क्या है, टेन थर्टी डिग्री, और थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट थ्री होती है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं question number fifteen. Question number fifteen ये ऑप्शनल क्वेश्चन है बच्चों। Solve sine tan inverse x, यहाँ पे फोर ऑप्शन दिया है ए बी सी डी करके आप देख सकते हैं। तो ये तो सीधा फार्मूले पे है बच्चों, बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, साइन, और ये लिखा हुआ है टेन इनवर्स एक्स। ठीक है, और ब्रैकेट में सॉरी ऑप्शन में फोर ऑप्शन दिए हैं जो कि एक्स के फॉर्म में है, इसका मतलब इस टेन को उसने साइन इनवर्स में कन्वर्ट कराया है। तो हमारे पास फार्मूला होता है tan inverse x is equal to sine inverse x upon under root one plus x square होता है ना।
तो जब यहाँ पे हम रखेंगे इसकी जगह तो साइन साइन कट के यही बच जाएगा, जो कि डी ऑप्शन से मैच कर रहा है। इसलिए 15 क्वेश्चन में जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है, डी है। ओके, तो चलिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में भी सॉल्व करना है, फोर ऑप्शन यहाँ भी दिए हुए हैं। अब ज़रा देखिए, चलिए क्वेश्चन क्या है हमारा। हमारा क्वेश्चन है sine inverse one minus x minus two sine inverse x is equal to pi by two, यही दिया है ना। अब देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, sine inverse one minus x को हम उधर लेके चले जाते हैं, ठीक है, यहाँ रखने का कोई मतलब नहीं, ऐसा करते हैं इसको हम दूसरे साइड लेके चले जाते हैं। तो मीन्स ये हमारा क्वेश्चन कुछ ऐसा जाएगा, minus two sine inverse x is equal to pi by two minus sine inverse one minus x, ऐसे लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब ज़रा गौर करो, अभी पिछले क्वेश्चन में भी मैंने बताया था कि अगर pi by two minus sine inverse x है तो वो कॉस इनवर्स एक्स हो जाता है, या फिर pi by two minus cos inverse x होता है तो वो साइन एक्स हो जाता है, ठीक है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, minus two sine inverse x is equal to, इसको क्या लिख सकते हैं, cos inverse one minus x लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो टू साइन इनवर्स एक्स है इसका फार्मूला लगाएंगे। सा-, आप जानते हो इसका फार्मूला साइन में भी कन्वर्जन में भी होता है और कॉस में भी। तो अगर मैं साइन में इसको बदलना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, sine inverse two x under root one minus x square. अब because इसे साइन में किया है तो इसे भी साइन में ही कर देते हैं, ठीक है। तो कॉस इनवर्स एक्स का जानते ही हो, sine inverse under root one minus x square होता है, यानी under root one minus x के प्लेस पे वन माइनस एक्स है। स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा, तो पूरी वैल्यू लेके चलना है आपको। तो आप चाहो तो यहाँ पे जो माइनस है इधर, उसे इधर शिफ्ट करके इस साइन इनवर्स को ख़त्म कर सकते हो, यानी ऐसे लिख सकते हो minus two x under root one minus x square is equal to under root one minus one plus x square minus two x, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus two x under root one minus x square, और यहाँ पे जब हम ब्रैकेट खोलेंगे one minus one minus x square plus two x, तो ये वन और वन क्या हो गए, कैंसिल हो गए, ठीक है भाई। अब हमारे पास क्या बचा, minus two x under root one minus x square, और यहाँ पे क्या बचा, under root two x minus x square, ठीक है।
तो अब आप देखिए यहाँ पे तो इतने से तो सॉल्व होना नहीं, अभी तो हमें x की वैल्यू चाहिए ना, हालांकि फोर ऑप्शन दिए हैं, आप चाहो तो वैल्यू पुट करके चेक कर सकते हो, लेकिन अब आएगा तो ऑप्शन दिया रहता है तो आप कर सकते हो ऐसा पुट करके, ठीक है। पर इसे सॉल्व करके ही देखते हैं। रूट लगा है तो फिलहाल हम क्या करेंगे यहाँ पे बच्चों, स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड का, वर्क करेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर और यहाँ पे one minus x square, root हट गया, इसका स्क्वायर हुआ तो इधर का भी रूट हट गया, क्या है two x minus x square, ठीक है। चलिए थोड़ा सा और इसे सिंप्लीफाई करते हैं। फोर एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई वन में किया तो फोर एक्स स्क्वायर और स्क्वायर में किया तो four x to power four, और यहाँ क्या है two x minus x square. अब इस पूरे को हम एक तरफ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा four x to power four, ये फोर एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर इधर आएगा तो प्लस फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या है minus two x is equal to zero, okay. So अभी आप स्टूडेंट्स क्या कर सकते हो, यहाँ पे x कॉमन ले सकते हो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा four x cube plus five x minus two is equal to zero. जब आपने x कॉमन लिया तो सभी की x में से एक एक पावर कम हो गई ना। अब क्या करोगे, आप जानते ही हो अगर कोई भी दो फैक्टर में है बारी बारी से x is equal to zero और एक ये क्या होता है four x cube plus five x minus two is equal to zero, ठीक है, x is equal to zero. ये ऑप्शन आपको सी में मैच कर रहा है, ठीक है। हालांकि ए में भी zero comma one by two है तो वन बाई टू तो होगा नहीं, आप चाहो तो पुट करके यहाँ पे चेक कर सकते हो। इसलिए आपका स्टूडेंट्स यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो कौन सा है, सी है, ठीक है। हाँ, फिलहाल इसे भी अभी चाहो तो आप सॉल्व कर सकते हो, लेकिन नहीं आना है, ऑप्शन का है और हमें मिल गया है, सो आगे जाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन में पूछ रहा है tan inverse x by y minus tan inverse x minus y upon x plus y, ये किसके इक्वल में होगा, और यहाँ भी फोर ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। तो चलिए भाई यहाँ पे भी हमने क्वेश्चन पहले लिखा क्या है, tan inverse x upon y minus tan inverse x minus y upon x plus y. अब इस क्वेश्चन को आप देख से ध्यान से समझ सकते हैं, tan inverse x minus tan inverse y type का है, ठीक है बच्चों। तो ये फार्मूला मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ, अब तक आपको रट गया होगा। ये फार्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, tan inverse x minus y means x by y minus x minus y upon x plus y, और नीचे क्या होता है वन प्लस एक्स वाई, यानी one plus x by y and y की प्लेस पे क्या है, x minus y upon x plus y, ठीक है। यहाँ पे फार्मूला हमने वही लगाया है, tan inverse x minus tan inverse y का। अब इसको ध्यान से देखना क्योंकि अभी तो सिंप्लीफाई करना है इसको, ठीक है। अब सिंप्लीफाई जब आप करोगे तो क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स, यहाँ पे बच्चों न्यूमरेटर की अभी मैं बात करूँ तो आप एलसीएम लोगे तो y into x plus y होगा, ठीक है, और इसका इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा और इसका इसमें हो जाएगा, यानी x का x में किया तो एक्स स्क्वायर, फिर y में किया तो एक्स वाई, हम्म, और इसी तरह वह यहाँ पे साइन माइनस का लगा है, सो y का x में किया minus x y and minus minus plus y square. ये कहाँ पे है बच्चों, न्यूमरेटर में है, ठीक है। अब डिनोमिनेटर वाले की बात करें, डिनोमिनेटर में भी आप देख सकते हो यहाँ पे वन प्लस लिखा हुआ है ना, यानी ये y into x plus y का वन में मल्टीप्लाई होगा, तो वो तो वही आ जाएगा क्या, y into x plus y, यानी कि x y plus y square, ठीक है। अब यहाँ क्या है, x into x minus y, यानी x का x माइनस वाई में हमको मल्टीप्लाई करना है, तो ये हो जाएगा x square minus x y, ये देखिए हो गया कैंसल, और यहाँ भी ये हो गया कैंसल, और डिनोमिनेटर में तो वही रहेगा y upon x plus y, ये भी हो गया कैंसल, ठीक है। अब क्या बच रहा है बच्चों, कुछ भी नहीं बचा। देखो ना, x square plus y square यहाँ भी है और नीचे भी है, यानी ओवरऑल केवल वन बचा आपके पास। क्या बचा, टेन इनवर्स वन। अब जानते ही हो वन टेन में किसकी वैल्यू है, फोर्टी फाइव डिग्री की, जिसको हम रेडियन में पाई बाई फोर लिखते हैं, ठीक है। तो ये हो गया कैंसल, यहाँ पे आंसर क्या आ गया, पाई बाई फोर, ठीक है। तो बच्चों इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को आज हमने ख़त्म कर लिया है, including miscellaneous exercise. I hope आपका पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से तैयार हो गया होगा। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूं चैप्टर थ्री के साथ अगले वीडियो में। Thank you.